नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष सोनोने और मैं आपका स्वागत करता हूं मालवा डायरी में। दोस्तों, 1498 में पुर्तगाली नाविक वास्को डी गामा भारत में आया था। उसके समुद्री यात्रा में उसको गाइड एक भारतीय नाविक नहीं किया था। पुर्तगालियों के भारत में आने से पहले इस समुद्री क्षेत्र पर अरबों का आधिपत्य हुआ करता था तथा उसके भी पहले भारत के चोला साम्राज्य अरब सागर तथा हिंद महासागर के व्यापारिक रूट को डोमिनेट किया करते थे। भारत में बने जहाज सबसे अच्छे समझे जाते थे। परंतु दोस्तों, जब से वास्को डी गामा इस क्षेत्र में आया, यहाँ पे उसने अरब मोनोपोली का अंत कर दिया। दोस्तों, 1505 में पुर्तगाल का फ्रांसिस्को दे अल्मेडा यहाँ पर पूर्वी क्षेत्र का वायसराय बनकर आया, जिसने यहाँ पे स्टैटो दे इंडिया, जिस तरह से अंग्रेजों ने ईस्ट इंडिया कंपनी बनाई थी, पुर्तगालियों ने स्टैटो दे इंडिया को स्थापित किया तथा गुजरात के दमन तथा दीव द्वीप को जीत लिया। फिर 1509 में अफोंसो दूसरा वायसराय बनकर आया। इस समय goa बीजापुर रियासत के आदिल शाह के अधीन आता था और आदिल शाह के निज़ाम से हिंदू बहुत परेशान हो चुके थे, क्योंकि हिंदुओं से जजिया टैक्स लिया जाता था तथा उन्हें अपना धर्म मानने की पूरी तरह से आज़ादी नहीं दी जाती थी। तो हिंदू पुर्तगाली वायसराय अफोंसो के पास जाते हैं तथा उनसे मदद मांगते हैं और दोनों मिलकर यहाँ से आदिल शाही निज़ाम को ख़त्म कर देते हैं। परंतु हिंदुओं को क्या पता था, वह आदिल शाही कुएं से निकलकर पुर्तगाली खाई में गिर रहे हैं, वह भी पूरे साढ़े चार सौ सालों के लिए। दोस्तों, जैसे ही पुर्तगाली इस क्षेत्र में कब्जा करते हैं, वह यहाँ के आदिवासियों को ईसाई धर्म में कन्वर्ट करना शुरू कर देते हैं तथा अन्य लोगों को भी उनके पूरे अधिकार वो तभी देते हैं जब वह ईसाई धर्म को अपनाए तथा पुर्तगाली भाषा को भी अपनाए। स्टैटो the India Bharat में पुर्तगाली आधिपत्य की जगहों को कहा जाता था, जिसमें goa के साथ साथ दमन तथा दीव, दादर तथा नगर हवेली भी शामिल थे। इस जगह के डेमोग्राफिक्स की बात करें तो इसमें 61% हिंदू, 36% क्रिश्चियन तथा 2 से 3% मुस्लिम शामिल थे। दोस्तों, goa में पुर्तगालियों के विरोध की शुरुआत सन 1928 में त्रिस्ताव दे ब्रगांका कुन्हा ने कांग्रेस कमेटी बनाकर शुरू कर दी थी। वह 1938 में सुभाष चंद्र बोस से भी मिले थे, जो कि उस समय कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष थे। जून 1946 में भारत में समाजवादी आंदोलन के प्रणेता डॉक्टर राम मनोहर लोहिया goa में आते हैं तथा वह गोमांतक प्रजामंडल के संस्थापक जुलियाओ मेनेजेस से मिलते हैं। इसके साथ ही वह यहाँ पर कुन्हा से मिलते हैं तथा उन्हें शांतिपूर्वक तरीके से आंदोलन चलाने की प्रेरणा देते हैं। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया को महात्मा गांधी की तरफ से पूरा समर्थन प्राप्त था। इस समय पंडित नेहरू तथा सरदार पटेल भारत के अन्य हिस्सों में आज़ादी के संघर्ष में व्यस्त थे, इसलिए वह goa पर ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाए थे। नेहरू जी को लगता था कि जैसे ही ब्रिटिशर भारत को छोड़कर जाएंगे, पुर्तगाली भी भारत को छोड़कर चले जाएंगे। दोस्तों, जब राम मनोहर लोहिया यहाँ पे आंदोलन शुरू करते हैं तब पुर्तगाली उन्हें पकड़कर जेल में डाल देते हैं। इसके साथ ही कुन्हा तथा अन्य भी बड़े नेताओं को जेल में डाल दिया जाता है। अहिंसक आंदोलनों के साथ साथ आज़ाद गोमांतक दल तथा यूनाइटेड फ्रंट ऑफ goa जैसे संगठन हिंसक तरीकों से भी goa को आज़ादी दिलाने के लिए लगे हुए थे। इनको भारतीय पुलिस का पूरा समर्थन हासिल था। यह संगठन पुर्तगाल की संचार तथा आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण ठिकानों पर हमला कर उन्हें नष्ट कर देते थे। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत को आज़ादी मिली, उसके तीन वर्षों के बाद भारत ने काफ़ी इंतज़ार किया। फिर 1950 में पुर्तगाल सरकार से यह पूछा गया कि आप भारत को कब छोड़ के जाओगे। तब पुर्तगाल सरकार ने कहा कि goa पुर्तगाल की कॉलोनी नहीं है, यह पुर्तगाली साम्राज्य का ही एक हिस्सा है, क्योंकि पुर्तगाल यहाँ पे 400 से भी ज़्यादा सालों से राज कर रहा है और यह आज जो भारत बना है इसके कई वर्ष पहले की बात है। तो उन्होंने कहा कि हम goa को छोड़कर नहीं जाएंगे, जिसके परिणाम स्वरूप उन्नीस सौ तिरपन में भारत ने लिस्बन से सारे डिप्लोमेटिक संपर्क तोड़ दिए। दोस्तों, अब भारत एक सोची समझी रणनीति के तहत goa के बाहर पुर्तगाली एक्सक्लेव दादर तथा नगर हवेली को goa के मुख्य भाग से काट देता है, क्योंकि goa से दादर तथा नगर हवेली जाने के लिए goa की गाड़ियों को भारत के भूभाग से होकर जाना पड़ता था और भारत इसकी अनुमति अब goa की गाड़ियों को नहीं देता है, जिससे दादर तथा नगर हवेली goa से मुक्त हो जाते हैं। पुर्तगाल इसके खिलाफ इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में भी जाता है, परंतु वहां पर भी उसे हार ही हासिल होती है। 15 अगस्त 1955 को goa में 5000 से भी ज़्यादा शांतिपूर्वक प्रदर्शन कर रहे स्वतंत्रता के आंदोलनकारियों पर goa के पुलिस द्वारा गोलियां चलाई जाती है, जिसमें 30 लोग मारे जाते हैं। यहाँ से goa के पुर्तगाली प्रशासन के खिलाफ एक माहौल बनने की शुरुआत होती है।
परंतु भारत उस समय डायरेक्ट मिलिट्री एक्शन से बचता है, क्योंकि यह ज़माना था कोल्ड वॉर का, यूएसए तथा यूएसएसआर के बीच। और उस समय जो अमेरिका के राष्ट्रपति थे आइजनहावर, उनका रवैया भारत के प्रति काफ़ी सख्त था और पुर्तगाल अमेरिका का एक नेटो सहयोगी भी था। 24 नवंबर 1961 को एक भारतीय नागरिक जहाज, जो कि भारत के कोचिन से पुर्तगाली आधिपत्य वाले अंजीदीव द्वीप के पास से गुजर रहा होता है, जिस पर पुर्तगाली फायरिंग कर देते हैं और इस फायरिंग में एक भारतीय नागरिक मारा जाता है तथा एक इंजीनियर घायल हो जाता है। अब भारत को मौका मिल जाता है पुर्तगाल के ऊपर मिलिट्री एक्शन लेने का और इस समय अमेरिका में भी सत्ता परिवर्तन हो जाता है। आइजनहावर की जगह जॉन एफ केनेडी अमेरिका के नए राष्ट्रपति बन जाते हैं, जो कि लिबरल समझे जाते थे, जिन्हें नेहरू आसानी से मना सकते थे। तो भारत अब पुर्तगाल के कब्जे से goa को आज़ाद कराने के लिए 10 दिसंबर 1961 को operation vijay की शुरुआत करता है, जिसमें भारतीय सेना द्वारा मात्र 36 घंटों के अंदर ही साढ़े चार सौ साल पुराने पुर्तगाली शासन को उखाड़ के फेंक दिया जाता है। दोस्तों, इस operation vijay के बारे में विस्तार से बात करेंगे हमारे अगले वीडियो में, जिसे देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। धन्यवाद।